Welcome to my YouTube channel world literature. आज जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है Wings of Fire autobiography by doctor A P J Abdul Kalam. Doctor A P J Abdul Kalam की autobiography हम ऑलरेडी डिस्कस कर रहे हैं। आज इस पे जो है वो हमारा सेकंड लेक्चर है। फर्स्ट लेक्चर का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसमें जो है वो हमने इस वर्क का इंट्रोडक्शन देखा है, हमने राइटर की biography को डिस्कस किया है एंड जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको देखा है। इस वर्क को जो है वो फोर पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है एंड फर्स्ट लेक्चर में हम ओरिएंटेशन को जो है वो डिस्कस कर चुके हैं। फर्स्ट पार्ट में हमने ओरिएंटेशन को डिस्कस किया है। आज हम इस लेक्चर को कंप्लीट कर लेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो है वो अगेन थोड़ा सा इंट्रोडक्शन डिस्कस करते हैं, then जो है वो हम इस लेक्चर को जो है वो कंप्लीट करेंगे जो हमारी summary रह गई है। Wings of Fire को 1999 में पब्लिश करवाया गया था एंड ये autobiography है एक मिसाइल मैन ऑफ इंडिया की and former president of India doctor A P J Abdul Kalam, जिसको इन्होंने अपने एक फ्रेंड अरुण तिवारी के साथ मिलकर लिखा था, जो खुद भी एक साइंटिस्ट थे। तो इन दोनों ने मिलकर इस autobiography को जो है वो कंप्लीट किया है, जिसमें Abdul Kalam की पूरी लाइफ जो है वो डिस्कस की गई है। इनकी बर्थ से लेकर इनकी डेथ तक का टाइम, इन्होंने क्या अचीवमेंट्स जो है वो की थी, उन सब चीज़ों की जो डिटेल है वो इस autobiography में जो है वो दी गई। Wings of Fire के फर्स्ट लेक्चर में हमने ओरिएंटेशन को डिस्कस किया है। आज के लेक्चर में हम क्रिएशन, प्रोपिशिएशन, कॉन्टेम्पलेशन, इन तीनों को डिस्कस करेंगे एंड इस autobiography का जो टाइटल है उसके मीनिंग को भी जो है वो हम डिस्कस करेंगे। लास्ट लेक्चर में हमने यहाँ तक डिस्कस कर लिया था कि Abdul Kalam ने जो है वो अपनी इंजीनियरिंग की जो डिग्री है उसको कंप्लीट कर लिया था एंड इनको जो है वो 250 आर एस की जो है ना वो जॉब भी मिल चुकी थी नाइनटीन फिफ्टीज़ के टाइम में। उसके बाद क्या होता है कि Abdul Kalam जो है वो थोड़ा सा let down हो जाते हैं, क्योंकि ये एयरफोर्स में जाना चाहते हैं और वहाँ पे जो है वो नहीं जा सकते थे। उसके बाद जो है ये ऋषिकेश चले जाते हैं। ऋषिकेश जाने के बाद वहाँ पे ये एक स्वामी से मिलते हैं और वो स्वामी जो है वो इनको स्पिरिचुअल गाइडेंस देते हैं Abdul Kalam को कि लाइफ में अप्स एंड डाउन्स जो है वो आते रहते हैं, हमें जो है वो अपनी फेलियर से जो है वो सीखना चाहिए और हमें जो है वो हार्ड वर्क जो है वो करते रहना चाहिए और हार्ड वर्क के साथ जो है वो हमें कंटिन्यूटी पे जो है ना वो फोकस करना चाहिए कि हम जो है जो भी काम कर रहे हैं वो डेली बेसिस पे करें, उसमें जो है वो कभी ब्रेक ना लेके आएँ। मीन्स कि हम हार्ड वर्क जो है वो होप, एक्साइटमेंट और एक पैशन के साथ जब उसको करते हैं तो वो काम जो है वो हमेशा सक्सेसफुल होता है। ये चीज़ें जो है वो Abdul Kalam ने जब सुनी तो इनके अंदर दोबारा से एनर्जी आई, होप आई कि मैं जो है वो अपना करियर जो है वो बना सकता हूँ या फिर मैं कुछ अचीव कर सकता हूँ लाइफ में। इन्होंने उसके बाद जो है वो होवर क्राफ्ट्स पे काम करना स्टार्ट किया, उसके आइडियाज़ दिए। जब इन्होंने होवर क्राफ्ट इंपोर्ट करने का आइडिया दिया तो उस टाइम के जो न्यू मिनिस्टर थे उन्होंने रिजेक्ट कर दिया और कहा कि हमें जो है ना और इस पे काम करना चाहिए, या फिर Abdul Kalam को अपनी थॉट्स में जो है वो इनोवेशन लेके आनी चाहिए। Abdul Kalam ने नंदी को डिज़ाइन किया, इसको भी जो है वो डिसअप्रूवल मिला। उसके बाद बट इन्होंने अपनी जर्नी जो है वो कंटिन्यू रखी और उसके बाद जो है वो उन्होंने रॉकेट्स की तरफ चले गए, वहाँ पे जो है वो knowledge लिया और उसका एक्सपीरियंस लिया एंड रॉकेट्स को बनाना स्टार्ट किया, जो कि बाद में सक्सेसफुल होना स्टार्ट हो गए थे। Abdul Kalam ने अपनी लाइफ में 5 मिसाइल्स जो थे वो बनाए थे, उनको डेवलप किया था, जिसमें पृथ्वी आ जाता है, त्रिशूल आ जाता है, आकाश, नाग, अग्नि। ये 5 इंपॉर्टेंट मिसाइल्स हैं जो कि Abdul Kalam ने बनाए हैं एंड इसकी वजह से इनको बहुत ज़्यादा रिकग्निशन एंड अवार्ड्स भी जो है वो मिले थे। Abdul Kalam की जो जर्नी थी जिसमें वो होवरक्राफ्ट्स बना रहे हैं, वो रॉकेट्स बना रहे हैं, मिसाइल्स बना रहे हैं, मीन्स कि वो साइंटिफिक एंड टेक्नोलॉजी में जो इनोवेशंस कर रहे थे, जो रिसर्च कर रहे थे एंड इंडिया को टेक्नोलॉजी के हवाले से एडवांस करना चाह रहे थे, उसमें उनको हार्डशिप्स बहुत ज़्यादा फेस करना पड़ी थी। बट उनके अंदर का जो पैशन था, जो स्ट्रेंथ थी, उनके अंदर जो एक एम था कि उन्होंने जो अपनी लाइफ में अब कुछ अचीव करना है, अपने कंट्री के लिए जो कुछ करना है, वही उनकी पावर थी एंड उसी को लेकर ही वो चल रहे थे, जिसकी वजह से वो अपनी लाइफ में जो है वो इतने सक्सेसफुल हुए थे, इतनी उन्होंने अचीवमेंट्स जो की हैं। इवन के Abdul Kalam की जो रूटीन कुछ इस तरह की थी कि वो सबसे पहले जो है वो उठ कर अपना टेबल सेट करते, अपने डॉक्यूमेंट्स को जो है वो साइड पे करते जो इंपॉर्टेंट होते थे, अगर कोई इमरजेंसी भी होती थी तो उन डॉक्यूमेंट्स को जो है वो साथ लेकर जा सकें। Abdul Kalam को जो है वो 3 हाईएस्ट सिविलियन डिस्टिंक्शंस मिली थी, जिसमें जो है वो दी भारत रत्ना 1997 में, पद्मा विभूषण इन 1990 एंड पद्मा भूषण जो है वो 1981 में मिला था। एंड उसके बाद जो है Abdul Kalam को 30 यूनिवर्सिटीज़ की तरफ से जो है वो ऑनरेरी डिग्रीज भी मिली थी, इनकी अचीवमेंट्स पर, इनकी रिसर्च पर, इनके knowledge की बेस पर। Abdul Kalam ने जो भी अपनी लाइफ में अचीवमेंट्स की थी उन वो सिर्फ एक ही रूल पे जो है वो काम करे थे और वो कहते थे कि किसी भी लाइफ में जो है ना वो इम्पोर्टेंट 3 फैक्टर्स होते हैं, अगर कोई इन 3 फैक्टर्स को जो है फॉलो करता है तो वो अपनी लाइफ में जो है वो सक्सेसफुल हो सकता है, जिसमें सबसे पहले आता है डिज़ायर। मीन्स कि किसी चीज़ के लिए डिज़ायर करना, विश करना या फिर आपके अंदर किसी चीज़ का पैशन होना जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है बिलीफ, कि आप उस पैशन पे काम करें, आप उस डिज़ायर पे काम करें और then जो है वो बिलीफ रखें एंड एक्सपेक्टेशंस। अपने हार्डवर्क कंप्लीट करने के बाद आपको एटलीस्ट इतनी एक्सपेक्टेशंस होनी चाहिए कि आपका जो काम है, जो आपका जो हार्डवर्क है वो सक्सेसफुल होगा। मीन्स कि ये कह लें कि डिज़ायर, बिलीफ एंड ट्रस्ट, कि आप काम करते जाएं, आप हार्डवर्क करते जाएं, लेकिन आपके पास जो है वो ट्रस्ट का होना भी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इस autobiography को जो टाइटल दिया गया है Wings of Fire, इसका मीनिंग भी देख लेते हैं। Wings of Fire को जो है ना वो स्पेशली यहाँ पे चूज़ किया गया था क्योंकि एक मैन है जिसने जो है वो इतनी इनोवेशंस की, इतनी उसने जो है वो रिसर्चेस की, इवन के साइंटिफिक रिसर्च की, टेक्नोलॉजी में जो है वो एडवांसमेंट्स लेकर आए एंड बैलिस्टिक मिसाइल जो है ना वो बनाए।
इस लॉन्च के बाद जो है वो इस इसको जो टाइटल Wings of Fire है वो देना इम्पोर्टेंट था, क्योंकि जैसे कि एक मिसाइल में जो है वो फायर होती है और वो जब ऊपर जाता है मीन्स के स्काई की तरफ, तो वो ऐसा ही लगता है कि उसके विंग्स लग गए हैं और वो स्काई में जो है ना वो उड़ रहा है। तो इस वजह से इसको एक टाइटल तो ये दिया जाता है Wings of Fire. And second जो मीनिंग हम यहाँ पे लेंगे कि एक इंसान है, उसके जो है वो कुछ एम्बिशंस हैं, उसके जो कुछ ड्रीम्स हैं और वो कुछ अपनी लाइफ में अचीव करना चाहता है। एंड जब उसके ड्रीम्स को जो है विंग्स लग जाते हैं और जब उसके पैशन को विंग्स लग जाते हैं तो वो जो है वो बहुत हाइट्स पे जाता है, बहुत अचीवमेंट्स जो है वो करता है और बहुत नेम होता है उस इन पर्सन का। सो यहाँ तक था आज का हमारा लेक्चर। आई होप कि यहाँ तक जो है वो आपको ये autobiography जो है वो समझ आई होगी, जिसमें Abdul Kalam की पूरी लाइफ जो है वो डिस्कस की गई है। वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching my channel.